कि अगे तो के तो आज की वीडियो का टोपिक है कि हम किस तरह से अपने वंदर शेयर फिल्मोरा सोफ्टवेर 9 में जो की न्यू अपडेट आए हैं जिसमें की रिपल डिलीट और अपनी टाइम लैन को किस तरह से हम लोग करके उसके वर्क कर सकते हैं बहुत यह सानी के साथ जल्दी से वीडियो करते हैं अपना सोफ़एर ओपन और उसके बाद यहां से इनपोर्ट करते हैं अपनी वीडियो को ओके दूसके बाद यहां से वीडियो को स्लेक्ट करके लेकर आते हैं अपनी टाइम लैन के ऊपर उसके बाद यह हमारा तूल के इस तरह से काम करता है जैसे माले कि यहां पर एक लगया और एक कट मैंने यहां में ओर एक कट मैंने है है अहां पर लगा नकिर है कैसे हम कटिंग और करके इससें हम आप पर इसको डिलीडे करते हैं इस वले पाट को यहां से डिलीड करके तो उसी प्लीड चलाए यह आपकी एक्स्ट्रा वीडियो थोड़ी कट जाए तो इसको सिंपली किस तरह से यूज़ करना है मैं आपको बताता हूँ आपने खाली जगह पर क्लिक करना है जब आपके यहां पर ग्रीन लाइन आ जाएगी तो आपने राइट क्लिक करके वहां पर रिपल लेना है तो इस तरह से आप इसको यूज में ले सकते हैं बहुत इसानी के साथ तो आप यहां पर क्लिक करते हैं तो अपने कीबॉड से आपने दबाना है शिफ्ट प्लस डिलीट बटन में इस तरह से कुछ काम करता है उसके पास सिंपली हमने क्या करना है जैसे मार लो हम बहुत सारी जैसे हम चाहते हैं कि यहां से वड़ा पाट डिलीट हो जाए और डिलीट भी हो जाए और साथ की साथ जो पीछे की यह क्लिप हैं सारी यह वाली अपने आप यहां पर आ जाएं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा यहां पर जाके हमने राइट क्लिक करना है तो यहां पर ripple delete और वो वाला हिस्सा हमारा delete हो गया और पीछे की जितनी भी clip है वो आगे की तरफ आ गई है आप यहां पर देख सकते हैं तो जैसे simply मैंने यहां पर जैसे simply इसको delete करते हैं जैसे हम इसको simply delete करते हैं तो यह हमारा gap रहा जाता है तो इसके लिए अगर हम इस पर right click क delete दबाते हैं तो भी इसका यह shortcut है इस तरह से काम करेगा तो उसके बाद मैं इसको control Z दबा के undo कर देता हूँ एक बार तो माल लीजिए अब यह कुछ हमारी वीडियो इस तरह से मैं ऊपर रख देता हूँ तो अब हमने क्या करना है अगर हम यहां पर जाके इसको right click करके यह select select करके right click करके यहां पर ripple delete दबाएंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं जो हमारी पीछे वाली वीडियो वो भी आगी की तरफ आगी है जो कि हमें नहीं चाहिए हमें सिर्फ उपर वारी timeline पर हम इसको ripple delete करना चाते हैं तो simply हमने क्या करना होगा यहां पर आप देख सकते ह करेंगी अपनी जगा से तो अब यहां पर select करके जैसे मैं रिपल डिड़ दुगाता हूं तो अब आप असानी के साथ यहां से इस पर वरक कर सकते हैं दूसरे वाली timeline पर क्योंकि हमारी नीचे वाली जो timeline है वो लोग हो चुकी है यहां से आप लोग कर सकते हैं वोडियो मे और बीच में gap भी नहीं रहा अगर हम simply उसको यहां से simply delete करते हैं तो बीच में gap रहा जाएगा और अगर आप इदर से इसको उठाके दर ले कहेंगे में भी इसके ऊपर चला जाए आप देख सकते हैं कि पूरा हम right way में इसको नहीं edit कर सकते हैं तो इसलिए ripple delete tool का use होता है त तो हमारा ओडियो जो है आगे पीछे हो जाता है लाइक जैसे हमने यहां पर कट किया कि अगर हम यहां पर ripple delete करेंगे तो साथ की साथ यह भी आगे की तरफ चले जाएंगे तो अगर हम यहां से इसको ripple delete में इसको यहां से करेंगे तो यह भी साथ की साथ आगे चले को हम यहां से लोग कर सकते हैं और उसके बाद सिंप्ली हम यहां से राइट क्लिक दुपागे इसको अड़ेस्ट कर सकते हैं तो हम चाहते हैं यह वाली वीडियो हमारी यहीं पर रहे और यह सिर्फ उपर वाली वीडियो को हम रिपल डिलीट करना जाते हैं तो आपने सिंप् आपको आज की वीडियो प्षानद आई ये लाइक किज़ें किजिए और कमेंट करके अपता ही आपको वीडियो कैसी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब करना किल्कूल मत पूलिए थैंक्स वह वागे